गाइस, यहाँ पर हनी पाजी ने बोहेमिया पाजी के लिए कुछ बोला है जिससे बोहेमिया पाजी के फैंस को, हनी पाजी के फैंस को बहुत कुछ पता चलेगा। उनको पता चलेगा मैच्योरिटी क्या होती है, एक दूसरे को इज्जत देना क्या होता है। और भाई हनी पाजी ने अपनी बात भी रखी है, जो बोहेमिया पाजी के फैंस उनको ट्रोल करते थे, उनको बदनाम करते थे, उनके बारे में भी कुछ बोला है हनी पाजी ने, उस पर भी बात करेंगे। और एक और बात करेंगे भाई, Raftaar एक पॉलिटिशियन है, नेता है या फिर एक रेपर है, उस पर भी बात करेंगे, क्योंकि ये बंदा भाई साठ परसेंट जो हिप हॉप आर्टिस्ट है उनके साथ बीफ कर चुका है। उनकी लिस्ट भी आप लोगों को बताऊंगा और विदाउट रीजन भाई, ओनली फेम का आने के लिए। एक और चीज बताऊंगा, Raftaar और badsha जिस तरह से स्टोरियां लगा रहे हैं उससे ये चीज साफ हो रही है कि हनी पाजी को वो क्रेडिट नहीं देना चाहते जो भी हनी पाजी ने उनके लिए किया था Mafia Mundeer के अंदर। कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली वो लोगों को भड़का रहे हैं, हनी पाजी के एल्बम को इफेक्ट कर रहे हैं, कहीं ना कहीं नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन पहले बात कर लेते हैं हनी पाजी ने बोहेमिया पाजी के लिए क्या बोला है, उनके फैंस के लिए क्या बोला है, पहले छोटी सी क्लिप देखिए।
शुरू से नहीं पढ़ता। आ, मैं जब मैंने एक रैप किया था अपना पहला पंजाबी में 2007 में, गाने का नाम था चंडीगढ़ दे नज़ारे ने पट्टिया। तो मैंने रैप किया था, लोग भी डुग डुग कर दिया बुलटाने आ गई। मेरा अपना स्टाइल था, मैंने बड़ा रॉ तरीके से गाया। लेकिन उस वक्त बोहेमिया पाजी मेन स्ट्रीम रैपर थे इंडिया के अंदर और ऑल ओवर the world. तो बोहेमिया पाजी के फैंस ने बहुत ट्रोल किया कि ये क्या बकवास है, ये रैप थोड़ी ना होता है, रैप तो वो करता है जो बोहेमिया करता है वो रैप है। मैंने कभी किसी चीज़ को, ट्रोल्स को मैं परवाह ही नहीं करता हूँ। मेरे शुरू से, मैं ये स्ट्रेंथ शुरू से रही है कि मैंने ट्रोल्स, नेगेटिविटी, क्रिटिसिज्म को बॉदर ही नहीं किया। बहुत छोटी सी ऑडियंस है जो आपको ट्रोल करेगी, मिलियंस ऑफ लोग हैं जो प्यार करते हैं, उधर देखो।
तो भाई हनी पाजी ने अपनी बात भी रखी। हनी पाजी ने बोला मुझे बहुत ट्रोल करते थे बोहेमिया पाजी के फैंस, और हनी पाजी ने ये भी बोला कि बोहेमिया उस टाइम बहुत मेन स्ट्रीम पे था भाई साहब, बहुत फेमस था, ये खुद हनी पाजी ने बोला। हनी पाजी ने बोहेमिया पाजी को इज्जत दी है भाई साहब, इज्जत दी है, उनके फैंस को भी इज्जत दी है और अपनी बात रखी है। तो भाई अपनी बात ऐसे रखी जाती है, सामने वाले को दिक्कत भी ना हो और अपनी बात भी रख दी जाए। तो हनी पाजी बिल्कुल एक मेच्योरिटी के साथ अपनी बात रखते हैं, अपनी रियलिटी होनेस्टी के साथ अपनी बात रखते हैं भाई साहब, और उन्होंने सारी बात क्लियरिटी के साथ रख दी। लेकिन जो भी है अभी फिलहाल टाइम में बोहेमिया पाजी हनी पाजी का बहुत बेस्ट है भाई, और आने वाले समय बहुत जल्द इन दोनों के बीच हमें कोलैब भी देखने को मिल सकता है। साथ ही भाई Raftaar एक ऐसा बंदा है जिसकी सिक्सटी परसेंट जो लोग हैं उनके साथ बीफ हो ही चुकी है, उनकी लिस्ट में आपको बताऊंगा ना, वो भी बिना किसी रीजन के, कोई मतलब नहीं है भाई, फेम खाने के लिए बंदा कुछ भी कर सकता है, कुछ भी कर सकता है। Raftaar वर्सेस honey Singh, भाई साहब ये तो सालों साल से चली आ रही है और इस बीफ की वजह से तो Raftaar का करियर चल रहा है, सिंपल सी बात है। वैसे Raftaar के फैंस आएंगे, Raftaar के फैंस भी है क्या, चलो जो भी है अगर आएंगे तो फिर मुझे पता है क्या क्या फैक्ट दिखाने वाले, लेकिन पहले मेरे फैक्ट सुन लो भाई। Raftaar वर्सेस Ikka लिल गोलू, भाई साहब Ikka ने बहुत बुरा पहला था, आप लोगों को पता होगा Raftaar को लिल गोलू ने भी बहुत बुरा पहला था। Ikka my favourite, लिल गोलू भी my favourite, Honey पाजी तो है। तो भाई ये तीनों को मैं बहुत पसंद करता हूँ Mafia Mundeer में। badsha को भी थोड़ा थोड़ा मैं पसंद करता हूँ क्योंकि वो कम बोलता है, ऐसे खुलकर नहीं बोलता है Raftaar की तरह से ये कर दिया वो कर दिया। Raftaar तो भाई पता नहीं क्या खा के आता है, पता नहीं खाना खाता है या फिर खाता है, समझ रहे हो ना, मुझे नहीं पता इस बंदे का। साथ ही में Raftaar वर्सेस मुफड़, हो हो आप लोगों को पता है, पहले छोटी सी क्लिप देखिए।
कहाँ रहता है?
तुम्हारे घर में जो तुम बोलते रहते हो हर बार।
दिल्ली आता कर्मा कहाँ रहता है? हाँ, क्योंकि मेरा बेटा है, वो मेरा बेटा है, he is like my younger brother.
तुम्हारे घर में।
वो भी मेरे घर रहता है।
भाई उसको ना उसको, उसको पूछना कभी कर्मा को, उसको बुरा लगता होगा कहीं ना कहीं। मैं बोल रहा हूँ।
लाइव ले ले अभी, अभी लाइव ले ले उसको, अभी लाइव ले ले, तेरी तरह नहीं है वो, अभी लाइव ले ले उसको, मुंह पे मुतवा जाऊंगा, मुंह पे मुतवा जाऊंगा अगर वो ये बात बोलेगा।
कोई बात नहीं, अभी अभी तो हर्षद को भी बुलाओगे, किसी को भी बुलाओगे, तुम्हारे हिसाब से बात होगी, कागज पे हो रखा है सब।
रैप करना छोड़ दूंगा भाई, रैप करना
भाई कोई बात
गाइस Raftaar वर्सेस एमिवे बंटाई। भाई एमिवे बंटाई ने तो Raftaar का करियर डिस्ट्रॉयड कर दिया था भाई, बर्बाद कर दिया था, आप लोगों को पता होगा, फाड़ के रख दिया था इस बंदे ने। तो भाई इस बीफ को तो सब याद रखेंगे, इसको कौन याद नहीं रखेगा, सबको पता है। शायद हो सकता है भाई आज रात या फिर सैटरडे जब भी एमिवे के गाने आने वाला है कहीं वापस स्टार्ट नहीं हो जाए वो पुराना वाला चीज़, कहीं जो बचा कुचा करियर था Raftaar का वो भी खत्म ना हो जाए। वहीं भाई मंज म्यूजिक, जो मंज म्यूजिक था ना, वो Raftaar के लिए बहुत कुछ किया इस बंदे ने, इसका गुरु मानकर चलो भाई Raftaar का। जो यहाँ पर हनी पाजी के बाद अगर मैं किसी को मानता हूं ना, Raftaar के लिए बहुत कुछ किया, वो था मंज म्यूजिक, एक तरह से गुरु था भाई। मंज म्यूजिक ने Raftaar को साइन किया था, Raftaar को बहुत सारे गाने दिए थे एक टाइम पे, Raftaar को एक उस लेवल पर लेकर गया था जिस लेवल पर Raftaar शायद डिजर्व ही नहीं करता, लेकिन Raftaar को वहां पर लेकर गया मंज म्यूजिक। उसके खिलाफ भी भाई Raftaar ने बहुत गलत बोला था स्टोरियो में, उनको पोक किया था यार, जिस बंदे के लिए कर रहे हो, जिसके साथ सालों साल रह रहे हो, पाजी पाजी कर रहे थे यार, अब मंज म्यूजिक मंज म्यूजिक कर रहे हो भाई साहब, वही सीन है, हनी पाजी वाला सीन है, हनी करने लग गए, वही सीन है भाई साहब। वही हरजस, रोबशी, यहाँ पर शान के साथ भी जो लेजेंडरी सिंगर है भाई साहब, बहुत चीज़ें ऐसी हुई है भाई साहब। पुलिस वाला रैपर बेला, बोहीमिया पाजी, केडीएम जो बोहीमिया पाजी के मैनेजर है, उनके साथ भी Raftaar की फाइट हो चुकी है। तो भाई ऐसा कौन बंदा नहीं जिसके साथ इस बंदे की फाइट नहीं है भाई साहब। कलमकार का जो वो बंदा है कर्मा, कर्मा तो लेफ्ट ही हो गया भाई साहब, कर्मा के लिए बोलता था कर्मा ये वो वो, भाई कर्मा बंदा निकल गया, उसको पता था। और मुझे पता है कृष्णा भी बहुत जल्द निकल जाएगा, पता नहीं निकल गया होगा हाइडली तो पता नहीं, लेकिन लोगों के सामने नहीं है अभी कुछ
ये बात बोलेगा, रैप करना छोड़ दूंगा भाई, रैप करना छोड़ दूंगा, तेरी तरह थैंकलेस लोग नहीं होते सारे।
भाई कोई बात कोई बात नहीं। और और बड़ी बड़ी बातें बोलो रैप।
आउट ऑफ सिलेबल नहीं कभी आउट ऑफ सिलेबस हूँ, समझ नहीं सकते बेबस।
भी। डिवाइन भी बहुत दूर रहता है Raftaar से, फिलहाल टाइम में डिवाइन भी बहुत दूर रहता है इन चीज़ों से, वो अपने काम में लगा हुआ है, वो अपनी मेहनत कर रहा है भाई साहब। ये अब ये एक चीज़ बताओ, ऐसा कौन इतने बड़े बड़े आर्टिस्ट के साथ इसकी बीफ हो रखी है, यूट्यूब पर वीडियो पड़े हुए हैं, या फिर ये सारे आर्टिस्ट गलत है या फिर Raftaar सही है, ऐसा हो सकता है क्या? तो इस बंदे का ही क्यों होता है, इस बंदे की सबके साथ फाइट क्यों होती है, इसके बारे में मुझे बताओ, इसके बारे में कुछ ना कुछ फैक्ट तो बताओ Raftaar फैंस, अरे सॉरी Raftaar के फैंस भी है क्या, बताओ फिर भी जो भी है यार। Raftaar ने एक और स्टोरी डाली जिसमें badsha और Raftaar का जो पहला गाना था राशा वाला, उसको मेंशन किया गया है। हमने कमरे के पंखे से माइक लटकाया था रिकॉर्डिंग करने के लिए, वो गाना बहुत टाइम पहले किया था हमने, लेकिन वो रिलीज नहीं हुआ कभी। ओरिजिनल Raftaar और शाह का गाना ट्रैक है, हमारा कोई वजूद नहीं था उस टाइम ऐसे लिखा। लेकिन मुझे एक बात समझ नहीं आई यार, लिल गोलू या फिर Ikka ने बोला था कि हनी पाजी से जो मिलाया था वो मिलाया था, Ikka ने खुद लाइव आकर बोला था, तो ये पहले badsha से कब मिल लिया भाई, इसके बारे में मुझे नहीं पता। चलो इसकी कुछ डिटेल निकालते हैं, इस पर प्रॉपर वीडियो बनाएंगे फिर बात करेंगे। और वो सिंपल सी बात आ रहा है, आर आई पी फलानी फलाना है ये वो, भाई सिंपल सी बात है, वो चाहता ही नहीं कि यहाँ पर हनी पाजी को क्रेडिट मिले, वो नहीं चाहता हनी पाजी को क्रेडिट मिले। जो भी है खा जाओ, निचोड़ लो इस बंदे को, एल्बम आ रही है फ्लॉप करवा दो, वही है, वही चल रहा है, स्कैम चल रहा है, पैसे दे देकर खरीद लिया यूट्यूबर्स को, पैसे दे देकर खरीद लिया जा रहा है, बहुत सारे ब्लॉगर को पैसे दे देकर प्रमोशन किया जा रहा है। लेकिन हनी पाजी को इन चीज़ों की जरूरत नहीं है, हनी पाजी के पास ऐसा डाई हार्ट फैन है। लव you, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।